Hello everyone, welcome to the Examtyme. तो भाइयों स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो थोड़ी देर पहले मैंने लाइव लेने का ट्राई किया, लेकिन हमारे इंटरनेट कनेक्शन ने हमारा साथ नहीं दिया। सो मैं रिकॉर्डिंग के थ्रू तुम्हें हर एक चीज़ क्लियर कर दे रहा हूँ। सबसे पहले कुछ बेसिक बातें बता दूं। बीकॉम के कुछ सेलेक्टेड स्टूडेंट्स का अभी ADMIT CARD निकल कर आया है, बाकी छात्रों का ADMIT CARD अभी नहीं आया है, बस कुछ सेलेक्टेड स्टूडेंट्स का आया। तो ये पैनिक क्रिएट मत करना कि सर मेरा ADMIT CARD आया गया उसका नहीं आया, या फिर उसका आ गया मेरा क्यों नहीं आया, ऐसा थोड़ी ना होता है सर। तो थोड़ी देर रिलैक्स रहो, कल परसों या फिर एक दो दिन बाद तुम्हारे भी ADMIT CARD आ जाएंगे। तो मेरे एक स्टूडेंट ने मुझे अपना ADMIT CARD सेंड किया है, मैं तुम्हें सारे जानकारी क्लियरली बता दे रहा हूँ, क्या लिखा है ADMIT CARD पे, क्या कैसे क्या क्या बातें की गई हैं, वो सारे अभी मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ तुम्हें। सबसे पहले यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का लोगो दे रखा है, रिलेवेंट नहीं है। ये बी एच यू का लोगो है, ठीक है, और इस साइड N T O, N T A का लोगो दे रखा है। अब बातें करते हैं सबसे पहले, सबसे फर्स्ट में यहाँ पे तुम्हारा रोल नंबर रहेगा, मैंने हाइड कर दिया स्टूडेंट का रोल नंबर। कैंडिडेट का क्या नाम है, जैसे मेरा नाम शिवम है तो यहाँ पे मैं कैंडिडेट अगर हूँ तो शिवम शानू यहाँ पे लिखा रहेगा। जेंडर यहाँ पे आपका दिया रहेगा, आपकी कैटेगरी क्या है वो आपकी दी रहेगी यहाँ पे। एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे क्लियरली मेंशन रहेगा, आपके फादर का क्या नाम है वो क्लियरली मेंशन रहेगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो भी रहेगी, या फिर अगर पीडब्ल्यू कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो यहाँ पे यस रहेगा, अगर नहीं बिलोंग करते हो तो यार यहाँ पे नो रहेगा। यहाँ तक क्लियर होगी तुम्हें बात। यहाँ पे आपके फोटोग्राफ्स चिपके हुए होंगे, फॉर एग्जाम्पल ऐसे आपके दो आंख होंगे, नाक होंगे और चेहरे बने हुए होंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे एक पर्टिकुलर बारकोड दिया रहेगा और यहाँ पे कैंडिडेट का साइन रहेगा, पहले से किया हुआ रहेगा इस जगह पे। फॉर एग्जाम्पल शिवम सानू पहले से किया रहता है, आपका साइन होगा, मैंने जस्ट यहाँ पे हाइड किया है। अब देखो यहाँ पे आपका पेपर कोड दिया रहेगा, जैसे बीकॉम का 133 कोड होता है वो यहाँ पे रहेगा। उसके बाद आपका किस डेट पे एग्जाम है वो रहेगा यहाँ पे। रिपोर्टिंग टाइम आपकी क्या दे रखी है, गेट क्लोजिंग टाइम कितने बजे हो रही होगी, मतलब आपको 7 बजे सेंटर पे पहुंचना है और जो गेट होगा वो 7:30 बजे यार क्लोज हो रहा होगा। टाइमिंग टेस्ट की दे रखी है 8 बजे सुबह से लेकर 10:30 बजे तक आपके एग्जामिनेशन हो रहे होंगे। वेन्यू का मतलब होता है सर किस जगह पे आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं, मतलब सेंटर क्या है सर आपका, वो आपका यहाँ पे क्लियरली मेंशन रहेगा। और यहाँ पे सीनियर डायरेक्टर जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के हैं उनका सिग्नेचर किया हुआ रहेगा। अब देखो यहाँ पे एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म डाला गया है, अंडरटेकिंग सिंपली तुम कह सकते हो, उसके बारे में यहाँ पे चर्चा की गई है। मैं क्लियर कर दे रहा हूँ क्या क्या बातें लिखी गई है। सबसे पहले यहाँ पे आपका नाम लिखा रहेगा I Shivam Sanu, I Shivam Sanu, resident of ward number 14 near Hanuman Mandir, आगे मेरा एड्रेस वगैरह दिया हुआ है। I have read all the information, bulletin, instructions and notice related to this particular examination available on the website B H U U E T N T A dot N I C dot in.
पर्टिकुलर बातें ली गई, लिखी गई हैं कि जो भी बुलेटिन पे इंफॉर्मेशन दी गई है, हमने वो प्रॉपरली रीड करा है। उसके बाद आता है I have in the last fourteen days मतलब आपने आपके लास्ट फोर्टीन डेज़ में आपके अंदर इन सब में से कोई सिम्टम्स भी रहे हैं, वो आपको यहाँ पे चेक करना होगा। क्या आपको फीवर रहा है? अगर रहा है तो चेक करो यार। कफ की प्रॉब्लम आपको रही है, वो भी चेक करो। ब्रेथलेसनेस सांस लेने में दिक्कतें सोर थ्रोट या फिर रनिंग नोज़ है आपकी बॉडी एक या फिर अदर प्लीज़ आपको यहाँ पे स्पेसिफाई करना होगा कि आपको क्या प्रॉब्लम आप में है पिछले चौदह दिनों में, ठीक है? In the last fourteen days वो आपको यहाँ पे क्लियरली अंडरटेकिंग में भरना होगा। आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे दिया गया been in the close contact with a confirmed case of the COVID nineteen क्या आप कोविड नाइन्टीन पेशेंट के केस में करीब मतलब उनके करीब आप आए हो? अगर आए हो तो बिल्कुल इसे यहाँ पे मेंशन करो, ठीक है यार? Not in the being close in the people suffering from COVID nineteen travelled in the following cities country in the last 14 days prior to the arriving at the center. Center पहुँचने से पहले, ठीक है, आपने चौदह दिन पहले कौन कौन सी सिटी विजिट्स करे हैं, उसको आप यहाँ क्लियरली मेंशन करोगे। First city second city third और फोर्थ सिटी ये चार सिटी आपको यार मेंशन करना होगा। ये करने के बाद आपको थर्ड पॉइंट में लिखा गया है the health and wellbeing of our community is first priority therefore the centre reserves has the right to deny the entry of its premises ये हमारा मोरल वैल्यू है एथिकल वैल्यू है कि अगर कोई भी सिंपली कहूँ तो ये बोला गया है, ये हमारा फ़र्स्ट प्रायोरिटी कि हम अपने कम्युनिटी के बारे में सोचे वेलबींग के बारे में सोचे तो सेंटर अथॉरिटी के पास वो पावर होगी कि आपको एंट्री देने से वो मना कर सकता है। I have read all the detail information instructions for the candidate has given on the page number two अब यहाँ पे पेज नंबर टू में एडवाइजरी गाइडलाइंस दे रखी हैं कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग में, उसके बारे में भी हम जानेंगे। अब इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करूँ तो यहाँ पे कैंडिडेट का फ़ोटो चिपकाना है सेंटर पहुँचने से पहले। आपको यहाँ पे थंब इंप्रेशन देना है। थंब इंप्रेशन जो होगा वो आपके लेफ़्ट हैंड का होगा और वो भी सेंटर जाने से पहले ही आपको यहाँ पे थंब इंप्रेशन देना होगा। फिर आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपना करना होगा। अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि आप जो सिग्नेचर है वो इनविजिलेटर के सामने करो। It means examination centre पे जाके हॉल में बैठ के इनविजिलेटर आपके सामने होगा, तभी आप साइन कर रहे होंगे। आगे बातें करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं कैंडिडेट्स के लिए। सबसे पहला है कि आपको कोविड नाइन्टीन के सारे प्रिकॉशंस लेने होंगे, ठीक है। कोई भी कैंडिडेट गेट क्लोज होने के बाद परमिट नहीं की जाएगी, उसकी एंट्री इसको नहीं दी जाएगी। No candidate shall be permitted to leave the examination room hall before the end of examination. Exam end होने से पहले आपको ये परमिशन नहीं दी जाएगी कि यार तुम जा सकते हो, एग्जामिनेशन तुम्हारे ओवर हो गए तो सेंटर से जा सकते हो। On the completion of the examination please wait for the instructions from in the invigilator and do not get up from your seat until advice. आराम से सुकून से बैठना आपको सीट पे जब तक आपको आपका इनविजिलेटर ये इंस्ट्रक्शन ना दे दे कि यार अब तुम जा सकते हो। सारे कैंडिडेट्स रिक्वायर्ड रहेंगे कि आप अपने ADMIT CARD को और एडवाइजरी गाइडलाइंस को आपने डाउनलोड करे हैं और उसने आपको, आपने उसको अच्छे तरीके से रीड करा है, ठीक है। ADMIT CARD के अंदर टोटल तीन पेजेस होंगे। पेज वन जिसके अंदर सेंटर के बारे में डिटेल्स होंगे, प्लस आपका सेल्फ डिक्लेरेशन होगा, मतलब अंडरटेकिंग होगा, और तीसरा पेज होगा उसमें एडवाइजरी होगा कैंडिडेट्स के लिए, किसके रिगार्डिंग सर? कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग।
आगे सातवें पॉइंट में क्या बात की गई है कि the admit card is a provisional subject to satisfying provisional admit card है। एट में candidate are advised to verify the examination venue a day in advance एक दिन पहले वेरीफाई कर लो कि आपका सेंटर कहाँ है, किस लोकेशन में, कैसे कैसे जाना है, कैसे कैसे नहीं जाना है। नाइन्थ पॉइंट में बोला गया if religion slash customs requires you to wear a specific attire please visit the centre early for the thorough checking अगर आपकी रिलीजन या फिर कस्टम्स प्रथा आपको कोई पर्टिकुलर ड्रेस को वेयर करने को बोलती है तो आपको उस किस उस सिचुएशन में, उस केस में आपको सेंटर पहले पहुंचना होगा वेरिफिकेशन के लिए। No candidate would be allowed to enter the examination centre without admit card and undertaking valid ID proof and proper frisking. ये चार चीजें होनी चाहिए। ADMIT CARD आपके पास होगा, अंडरटेकिंग होना चाहिए, साथ साथ वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए। सर आईडी प्रूफ में आपका डीएल भी चलेगा, पैन कार्ड भी चलेगा, वोटर आईडी भी चलेगा, आधार कार्ड भी चलेगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा। साथ ही साथ प्रॉपर फ्रिस्किंग होगी, मतलब आपकी हैंड टू हैंड चेकआउट होगी। हैंड टू हैंड नहीं बोलूंगा, आपकी फुल बॉडी चेक की जाएगी कि आपने कुछ वेपन्स कह लो या फिर चीटिंग के लिए कुछ भी आपने रखी हुई हो, ठीक है, वो बातें की गई यहाँ पे। Candidate will be permitted to carry out only following these items. आपके पास एक ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल होना चाहिए, सैनिटाइजर रखोगे पचास एम एल, यानी कि एक डब्बा भर के लेके चला जाना। सिंपल ट्रांसपेरेंट बॉल पेन होना चाहिए, अब बॉल में ब्लैक एंड ब्लू दोनों तुम रख सकते हो। ADMIT CARD रहेगा सेल्फ डिक्लेरेशन के साथ। आपको कुछ पासपोर्ट साइज के फोटोज भी साथ में रखने हैं और आधार कार्ड भी रखना है। Original valid and non expired government ID proof, ये चीजें आपको रखनी होंगी। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। Before reaching the centre the candidate must enter required details in the self declaration. Undertaking में आपको सारी डिटेल्स डालनी होगी। थंब इंप्रेशन भी होना चाहिए। अब थंब इंप्रेशन जैसे तैसे नहीं, एकदम हलवा कर दिए, गंदा गंदा बना दिए, क्लियर होना चाहिए। Any of the original valid and non expired photo identification proof, आपको वही आईडी प्रूफ ले जाओ, पासपोर्ट, पासपोर्ट साइज फोटो ले जाओ, बस यही सारी बातें यहाँ पे की गई हैं। अब एक पॉइंट यहाँ पे देखो सिक्सटीन में क्या बोला गया, शूज और फुटवेयर जिसके सोल्स बड़े ही थिक थिक हो, या फिर ऐसे गारमेंट्स आप पहन के जा रहे हो जिसमें लार्ज बड़े बड़े बटन्स हो, तुम चोरी छुपे बहुत कुछ छुपा कर ले जा सकते हो, वैसे कपड़े आपको नहीं पहन कर जाने हैं। आगे बोला गया है सीबीटी मोड एग्जाम जो होगा उसके लिए आपको रफ वर्किंग के लिए आपको ब्लैंक पेपर दी जाएंगी, ठीक है, और at the end of examination आपको वो र-, वो रफ वर्क वहीं ड्रॉप बॉक्स में डालकर आने होंगे। अब देखो ADMIT CARD पे ये क्लैरिफाई नहीं किया गया कि सीबीटी मोड है कि ओएमआर है, तो ये क्या होगा, एनटीए अपडेट इसके रिगार्डिंग जरूर देगा हमें। ओएमआर बेस्ड के लिए आपको ब्लैक और ब्लू दो ही बॉल पेन यूज करना है, जेल पेन यार मत यूज करना वहां पे जाकर, ठीक है। ड्यूली फील्ड ADMIT CARD होना चाहिए। No candidate should adopt any unfair means और इंडल्ज एनी अनफेयर प्रैक्टिसेस, मतलब आपको कोई भी चोरी चकारी नहीं करना है, ठीक है। Candidate are advised to check the updates on NTA website. आपको एनटीए के वेबसाइट पे सारे अपडेट्स चेकआउट करते रहने होंगे। किसी भी क्लैरिफिकेशन असिस्टेंस के लिए आप एनटीए को मेल भी कर सकते हो और हेल्पलाइन नंबर ये दे रखा है, इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अब आगे देखो थर्ड पेज में एडवाइसरी गाइडलाइंस दे रखी हैं कोविड नाइन्टीन को लेकर, ये यार तुम पढ़ लेना, बस पुरानी चुटपुट से बातें की गई हैं और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो ये रहा यार ADMIT CARD। ADMIT CARD जल्दी तुम लोग सारे स्टूडेंट्स का आ जाएगा, पैनिक क्रिएट मत करना कि सर मेरा नहीं आ गया उसका आ गया है, ठीक है। कुछ सेलेक्टेड छात्रों का आया ADMIT CARD, तो ये जो भी बातें की गई थी मैंने तुम्हें डिटेल में बता दिया। तो एंड करते हैं आज के सेशन को, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।